हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy A55 5G phone में आप लोग dpi को कैसे चेंज कर सकते हो। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A55 5G phone है और इस फ़ोन में जो आपको dpi settings को यूज़ करना है, तो dpi settings क्या होता है गाइस आपको इसी वीडियो में पता चल जाएगा। आपका जो स्क्रीन का साइज़ है, जो भी ऐप्स वगैरह का साइज़ है, वो जो है आप लोग जो है बड़ा और छोटा कर सकते हैं, इसको ही बोलते हैं dpi settings. तो कैसे आप लोग जो इसको चेंज करोगे अपने dpi को, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Dpi को चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर जो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो लास्ट में डेवलपर मोड देखने को मिलेगा। अगर आपको डेवलपर मोड ऑन करना नहीं आता है गाइस तो मैंने पहले ही वीडियो बना के रखे, आप लोग जाके देख सकते हो और डेवलपर मोड को ऑन कर लीजिए। ऑन करने के बाद डेवलपर मोड मिलेगा। अगर यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो आप लोग सीधा यहाँ पर सर्च भी कर सकते हो। डेवलपर सर्च कर दीजिए, आपको ये डेवलपर मोड मिल जाएगा। तो डेवलपर मोड पे आने के बाद इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाना है गाइस। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाइए, आपको यहाँ पर ही जो है dpi setting देखने को मिलेगा। देख सकते हैं रहा मिनिमम विथ, इसको ही बोलते हैं dpi setting. इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये 360 पे है। अगर आप लोग यहाँ पर 400 लिख के ओके पे क्लिक कर दोगे तो आपका dpi जो है वो चेंज हो जाएगा। तो देख सकते हैं ऐप्स वगैरह कितने छोटे हो चुके हैं, जो भी यहाँ पर लिखे हुए हैं यहाँ पर कितने छोटे-छोटे आ गए हैं। अगर आप लोग यहाँ पर से जो है 320 या 310 लिख देंगे यहाँ पर और ओके पे क्लिक कर देंगे तो जो आपका dpi है वो बहुत ही लार्ज साइज का हो जाएगा। अभी आप लोग देख सकते हैं मेरा जो dpi है जो भी यहाँ पर लिखे हुए हो कितना लार्ज साइज का यहाँ पर आ चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Samsung Galaxy A55 5G phone में आप लोग dpi को चेंज कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।